नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विनय कंबोज और आपका स्वागत है आपके अपने चैनल carquest में। तो आज की इस वीडियो में मैं बात करूंगा Hyundai Creta के बारे में और ये जो वेरिएंट है ये ई एक्स वेरिएंट है। तो डिटेल में मैं इसी गाड़ी को कवर करूंगा, क्या फीचर्स आपको मिल रहे हैं उन सब की हम बात करेंगे। स्टार्ट कर लेते हैं कार के वेरिएंट से, लेकिन उससे पहले अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, जल्दी से चैनल सब्सक्राइब कर दे और साथ ही बेल आइकन दबा दे हमारे लेटेस्ट वीडियोज़ अपडेट सबसे पहले पाने के लिए। तो स्टार्ट कर लेते हैं कार के वेरिएंट से। यहाँ पे जो आपको वेरिएंट मिलेंगे, स्टार्टिंग वेरिएंट रहेगा ई, then E x, ये जो वेरिएंट देख रहे हैं, then S, S X executive variant आ जाएगा, then S x और टॉप वेरिएंट आ जाएगा एस एक्स ऑप्शनल। तो ये आपको वेरिएंट्स मिल जाएंगे। एंड then जो कलर ऑप्शन मिलेंगे आपको टोटल सिक्स कलर ऑप्शंस मिल जाते हैं। ये जो कलर आप देख रहे हैं ये फैंटम ब्लैक कलर है, ग्रे कलर आपको मिल जाएगा, silver, white, red and orange, ये कलर ऑप्शन आपको रेगुलर कार्स के अंदर मिलेंगे। लेकिन अगर आप कंसीडर करते हैं टर्बो वेरिएंट, तो कोई भी अगर आप टर्बो वेरिएंट कंसीडर करते हैं तो वहाँ पे आपको तीन ऑप्शन मिलेंगे। एक वाइट कलर मिल जाएगा, ऑरेंज कलर मिल जाएगा और एक मिलेगा आपको Deep Forest कलर। तो जो वाइट और जो ऑरेंज कलर है वो आपको ड्यूल टोन के साथ भी अवेलेबल रहेगा। अगर आप ड्यूल टोन कंसीडर करते हैं, जो रूफ है वो ब्लैक कलर की हो जाएगी, लेकिन जो Deep Forest कलर है वो सिर्फ आपको सिंगल टोन के साथ ही अवेलेबल रहेगा। तो अब स्टार्ट कर लेते हैं गाड़ी के फ्रंट से। जब गाड़ी को फ्रंट से आप देखते हैं, लुक्स गाड़ी के काफ़ी अच्छे लगते हैं। सबसे पहले ध्यान जाएगा आपका इस ग्रिल पे। तो इस वेरिएंट के अंदर जब आप ये ग्रिल देखते हैं तो ये आपको यहाँ पे हॉरिजॉन्टल लाइंस मिलेंगी और ये कंप्लीट जो सेंट्रल इसका पार्ट है यहाँ पे इसको मैट ब्लैक फिनिश दी गई है। इसके सराउंडिंग्स आपको यहाँ पे ये ग्रे काइंड ऑफ बोल सकते हैं, ये फिनिशिंग दे दी गई है जो ग्लॉसी फिनिश के साथ है। तो ओवरऑल देखने में ये अच्छी लग रही है। टॉप वेरिएंट्स के अंदर आपको यहाँ पे क्रोम का यूज़ मिल जाएगा, सराउंडिंग्स में क्रोम मिल जाएगा। तो अपर वेरिएंट्स की जो ग्रिल है वो थोड़ी सी और ज़्यादा देखने में अच्छी लगती है। बिल्कुल सेंटर में यहाँ पे Hyundai लोगो दिया गया है। अब बात करते हैं हेडलैम्प यूनिट की। तो जो आप ये देख रहे हैं ये एल ई डी जो यहाँ पे डी आर एल्स है, ये ऐसा नहीं है कि ऑल टाइम ऑन रहते हैं। ये बेसिकली जैसे ही आप पार्किंग लाइट ऑन करते हैं तो ये जो L E D D R ls है वो ऑन हो जाएंगे, क्योंकि यहाँ पे सिर्फ आपको एक प्रोजेक्टर बल्ब मिलता है जो लो बीम और हाई बीम के लिए है। उसके अलावा आपको कोई लाइट नहीं मिलेगी और ये नॉर्मल हेलोजन बल्ब आपको मिलेगा, मतलब ये येलो कलर की लाइट यहाँ पे देता है। और जब थोड़ा सा नीचे की तरफ आप देखते हैं तो यहाँ पे आपको मिल जाएगा ये पार्ट। ये बेसिकली यहाँ पे इंडिकेटर दिया गया है।
तो आप यहाँ पे मेरे अकॉर्डिंग कोई भी ऐसा यहाँ पे फॉग लैम्प इंस्टॉल नहीं करा पाएंगे, या फिर आपको ऐसा इंस्टॉल कराना पड़ेगा जिसमें पार्टीशन हो कि आपको इंडिकेटर भी यहाँ पे मिले और फॉग लैम्प भी यहाँ पे आप लगवा सकें। साइड में ये एयर कर्टन्स दे दिए गए हैं जो एयर क्रॉसिंग के लिए यहाँ पे है। और जब आप इसका बम्पर का ये फ्रंट पार्ट देखते हैं तो इस चिन गार्ड को जब आप देखते हैं यहाँ पे भी ये ग्रे शॉर्ट ऑफ फिनिश दी गई है। नीचे की तरफ भी आपको ये स्पेस दिया गया है और ये जो पार्ट है ये भी काफ़ी ज़्यादा ओपन किया गया है, जिसकी वजह से जो एयर सर्कुलेशन है वो काफ़ी अच्छे से होने वाला है। Then जब इस इंजन हुड को आप देखते हैं तो यहाँ पे प्रॉपर कर्व्स दी गई हैं जो गाड़ी के फ्रंट लुक्स को काफ़ी बेहतर बना देते हैं। तो ये थे गाड़ी के फ्रंट। आप चलते हैं गाड़ी के साइड में। जैसे आप सब जानते हैं कि जो Hyundai Creta है एक कॉम्पैक्ट एस यू वी सेगमेंट है, तो उसी के अकॉर्डिंग इस कार की लेंथ भी रखी गई है four three double zero M M, तरतालीस सौ एम एम। बात कर लेते हैं गाड़ी के टायर साइज़ की। जब टायर साइज़ आप यहाँ पे देखते हैं तो ये आपको सिक्सटीन इंच स्टील रिम मिल जाएगा with full wheel cover, silver colour की फिनिश के साथ आपको ये व्हील कवर दिया गया है। साथ ही जो टायर सेक्शन है वो काफ़ी अच्छा रखा गया है, two zero five by sixty five tyre section आपको मिल जाएगा। ऑल अराउंड आपको ये स्कर्टिंग्स यहाँ पे दी गई है। जैसे ये साइड में आप देखते हैं, जैसे फ्रंट चिन गार्ड आपको ग्रे शॉर्ट ऑफ फिनिश का मिलता है, तो इस साइड में भी यहाँ पे ग्रे फिनिश दी गई है। और जब इन ओ आर वी एम्स को आप देखते हैं तो ये बॉडी कलर्ड आपको मिल जाएंगे विद एल ई डी ब्लिंकर्स, और जो मिरर्स रहेंगे ये इलेक्ट्रिकल एडजस्टेबल मिल जाएंगे, लेकिन फोल्ड आप इनको मैनुअली यहाँ से कर सकते हैं। और जब डोर हैंडल्स आप देखते हैं तो डोर हैंडल्स भी यहाँ पे बॉडी कलर्ड आपको मिल जाएंगे। और ये जो कंप्लीट पार्ट है ये देखने में काफ़ी अच्छा लगता है। इसके ऊपर की तरफ जब आप देखते हैं तो यहाँ पे भी ये ग्रे फिनिश का यूज़ किया गया है, जो देखने में साइड प्रोफाइल को काफ़ी इम्प्रूव कर देता है। अगर मैं बात करूँ गाड़ी के ब्रेक्स की तो यहाँ पे आपको फ्रंट डिस्क ब्रेक्स मिल जाएंगे और जो रियर ब्रेक्स मिलते हैं वो ड्रम ब्रेक्स मिलेंगे। साथ ही जो फ्यूल टैंक कैपेसिटी यहाँ पे दी गई है फिफ्टी लीटर्स का आपको फ्यूल टैंक मिल जाएगा। अब बात करते हैं गाड़ी के रियर प्रोफाइल की। तो जब गाड़ी को रियर से आप देखते हैं, रियर लुक्स भी गाड़ी के आपको पसंद आएंगे। ऑल्दो जो पहले वाली क्रेटा थी उसके लुक्स इससे ज़्यादा बेटर लगते थे, लेकिन इसके लुक्स भी आपको पसंद आएंगे। बिल्कुल टॉप से स्टार्ट कर लेते हैं। टॉप पे आपको यहाँ पे शार्क फिन एंटीना मिल जाएगा, then आपको इंटीग्रेटेड स्पॉइलर यहाँ पे मिल जाएगा। इस वेरिएंट के अंदर आपको रियर शील्ड पे वाइपर वॉशर डिफॉगर का कोई ऑप्शन नहीं मिलेगा। और जो हाई माउंट लाइट है उसको यहाँ पे दिया गया है, यहाँ के बजाय उसको यहाँ पे दिया गया है। तो जैसे ही आप ब्रेक अप्लाई करते हैं तो ये लाइट जो है ये ऑन हो जाएगी। यहाँ पे आपको क्रेटा का बैज यहाँ पे मिल जाएगा, ब्रांडिंग दी गई है। इसके ऊपर की तरफ यहाँ पे हुंडई का लोगो आपको मिलेगा। और जब इन टेल लैंप्स को आप देखते हैं तो इनका डिज़ाइन भी फ्रंट हेडलैम्प्स के तरह ही रखा गया है। यहाँ पे एल ई डीज़ दी गई हैं और ये कंप्लीट ऑन होती है तो जैसे ही ब्रेक अप्लाई करते हैं तो ये पार्ट ऑन हो जाएगा, यहाँ पे ये इंडिकेटर आपको मिलेगा। और ये जो राहुल लिखा हुआ है ये बेसिकली डीलर है जो ये देता है, तो ये उसका नाम यहाँ पे लिखा हुआ है। और जब इस बम्पर को आप देखते हैं तो रियर बम्पर पे भी आपको ये जो लोअर पार्ट है इसको यहाँ पे ग्रे फिनिश दे दी गई है।
आपको यहाँ पे जो फोर अल्ट्रासोनिक पार्किंग सेंसर्स मिल जाएंगे, तो ये काफ़ी अच्छी बात है। नॉर्मली क्या होता है कि दो पार्किंग सेंसर्स मिलते हैं, लेकिन यहाँ पे आपको चार पार्किंग सेंसर्स मिल रहे हैं जो आपको कॉर्नर्स में भी प्रॉपर मिल रहे हैं, तो रिवर्स पार्किंग में ये हेल्प करने वाले हैं। और जब उस तरफ और दोनों तरफ आप देखते हैं तो ये आपको रिवर्स लाइट यहाँ पे मिल जाएगी और साथ में एक रिफ्लेक्टर भी आपको दिया गया है। तो ये थे रियर। अब चेक कर लेते हैं बूट स्पेस। तो यहाँ पे आपको एक बटन मिलेगा, जस्ट आपने वो बटन प्रेस करना है, आपका बूट जो है वो ओपन हो जाएगा। बूट स्पेस गाड़ी का आपको काफ़ी अच्छा मिलने वाला है, फोर थर्टी थ्री लीटर्स का यहाँ पे बूट स्पेस मिल जाएगा। इस वेरिएंट में पार्शियल सेल्फ का ऑप्शन नहीं है, लेकिन अपर वेरिएंट्स में आपको यहाँ पे पार्शियल ट्रे भी मिल जाती है। स्पेस काफ़ी अच्छा है। और एक काफ़ी अच्छी बात क्या है कि आप कोई भी लगेज यहाँ पे रखते हैं तो लोड लिप जो है इसकी बिल्कुल है ही नहीं, तो आप बिल्कुल ईजिली उसको रख सकते हैं और ईजिली उसको नीचे की तरफ निकाल सकते हैं। हमारा ये सामान यहाँ पे रखा हुआ है और एक बार स्पेयर व्हील हम चेक कर लेते हैं। तो आप इसको जब देखते हैं तो ये आपको स्पेयर व्हील यहाँ पे मिलेगा। सिक्सटीन इंचज़ का ये स्पेयर व्हील है और टूल किट भी यहाँ पे प्रॉपर रखी हुई है। और साथ ही आपको ये जो सीट है रियर सीट, ये भी कंप्लीट फोल्ड हो जाती है। अगर आप इसको फोल्ड करते हैं तो कंप्लीट फोल्ड हो जाएगी। अगर आप दो बंदे ट्रैवल कर रहे हैं तो काफ़ी ज़्यादा आपके पास यहाँ पे स्पेस हो जाता है लगेज के लिए। रात के यूज़ के लिए आपको यहाँ पे बूट लैम्प भी इस वेरिएंट के अंदर मिल जाता है। और दोनों तरफ आपको ये थोड़ा स्पेस दे दिया गया है, इस तरफ भी और दूसरी तरफ भी आपको ये स्पेस मिल जाता है। तो ये था रियर और boot space Hyundai Creta E X variant का। अब चलते हैं गाड़ी के रियर सीट पे और चेक कर लेते हैं गाड़ी का रियर सीटिंग कंफर्ट। और जैसे ही रियर डोर आप ओपन करते हैं, जो डोर पैड्स आपको मिलेंगे ये ड्यूल टोन के साथ यहाँ पे दिए गए हैं। ये आपको ब्लैक और ये लाइटर शेड में मिलेगा। सभी जगह जो मटेरियल यूज़ किया गया ये हार्ड प्लास्टिक दी गई है यहाँ पे आपको। ये स्पीकर यहाँ पे मिलेगा, यहाँ पे बॉटल होल्डर। अब एक बार सीट्स भी आप देख लीजिए कि आपको जो सीट्स मिलती हैं वो इस तरह की यहाँ पे फैब्रिक सीट्स आपको मिलेंगी। यहाँ पे भी ड्यूल टोन है, ये लाइटर शेड और ब्लैक फिनिश। अब एक बार सिटिंग कंफर्ट भी चेक कर लेते हैं। जो फ्रंट सीट्स है वो मैंने अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट कर दिया। अगर मेरी हाइट का बंदा सामने वाली सीट्स पे बैठा हो तो उसके बाद आपको इतना स्पेस यहाँ पे मिलने वाला है। अभी मैंने गाड़ी के अंदर काफ़ी ट्रैवल किया है, लगभग चार सौ पाँच सौ किलोमीटर मैंने ट्रैवल किया और वो रियर सीट पे ही ट्रैवल किया है। तो मेरे को पर्सनली एक जो चीज़ फील हुई कि जो रिक्लाइन एंगल है ये प्रॉपर है। थाई सपोर्ट की मेरे को यहाँ पे कमी लगी, क्योंकि मेरे को इस तरह से अगर मैं ऐसे भी बैठता हूँ तब भी ये पार्ट जो है मेरा फ्री रहता है, और सीट्स को थोड़ा अपराइट ऐसे कर दिया जाता तो और ज़्यादा ये कंफर्टेबल हो सकती थी। कुशनिंग इनकी थोड़ी और बेहतर हो सकती थी, जिससे जो सिटिंग कंफर्ट है वो और ज़्यादा रियर पैसेंजर्स का इम्प्रूव हो सकता था। यहाँ पे जो आपको लेग रूम मिल रहा है, स्पेस आपको काफ़ी अच्छा है, क्योंकि गाड़ी का जो व्हील बेस है छब्बीस सौ दस एम एम आपको व्हील बेस मिलेगा। और आपको यहाँ पे दो हेडरेस्ट मिल जाएंगे, दोनों ही हेडरेस्ट फिक्स रखे गए हैं। कोई भी रियर में आपको इस वेरिएंट के अंदर आर्म रेस्ट का ऑप्शन अवेलेबल नहीं रहता है। और जब इस पार्ट को आप देखते हैं तो यहाँ पे आपको एसी वेंट्स दे दिए गए हैं, यहाँ पे आपको स्पेस दिया गया है, मोबाइल आप रखना चाहें तो मोबाइल आप रख सकते हैं, कोई भी चार्जिंग के लिए ऑप्शन नहीं है। और इस रियर जो सेंट्रल ये वाला सेंट्रल हम्प है इसको डाउन करने की कोशिश की गई है, लेकिन ये यहाँ से थोड़ा ऊपर की तरफ है, यहाँ से इसको डाउन किया गया है। तो मेरे अकॉर्डिंगली इसके अंदर दो बंदे ही कंफर्टेबली ट्रैवल कर सकते हैं, दो पीछे और दो आगे, तो टोटल चार बंदे कंफर्टेबली यहाँ पे ट्रैवल कर सकते हैं। अब चलते हैं ड्राइवर सीट पे, लेकिन उससे पहले मैं आपको गाड़ी की की दिखा देता हूँ। तो इस तरह की आपको यहाँ पे की मिलने वाली है दोनों, इधर हुंडई लोगो और इधर की तरफ आपको लॉक अनलॉक और बूट अनलॉक के लिए ऑप्शन मिल जाता है। तो जैसे ही आप ड्राइवर डोर ओपन करते हैं तो ये भी आपको सेम यहाँ पे ड्यूल टोन के साथ दिया गया है, ऑल फोर पावर विंडोज़ के कंट्रोल, लॉक अनलॉक के लिए और मिरर्स एडजस्टमेंट, ये सब आपको यहाँ पे दे दिया गया है। यहाँ पे स्पीकर मिल जाएगा और यहाँ पे ट्विटर दिया गया है। अब एक बार सीट भी चेक कर लेते हैं कि जो ड्राइवर सीट है ये सिक्स वे एडजस्टेबल रहेगी, आप हाइट एडजस्ट कर सकते हैं, रिक्लाइन एंगल एडजस्ट कर सकते हैं और इसको स्लाइड भी आप कर सकते हैं। स्टीयरिंग जो आपको मिलता है यहाँ पे टिल्ट एडजस्टेबल स्टीयरिंग मिलेगा, टेलीस्कोपिक ऑप्शन यहाँ पे नहीं दिया गया है। इधर की तरफ जब आप देखते हैं तो लाइट एडजस्टमेंट के यहाँ पे कंट्रोल दिए गए हैं और जो स्टीयरिंग है इसका साइज़ भी कॉम्पैक्ट सा रखा गया है। डी कट आपको ये स्टीयरिंग मिलेगा, यहाँ पे सिल्वर फिनिश दे दी गई है। ये जो कंट्रोल्स आपको मिल रहे हैं ये सामने इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर के कंट्रोल्स मिलेंगे और इस तरफ जो आप देख रहे हैं ये मल्टीमीडिया के कंट्रोल्स आपको मिल जाएंगे। अब बात करते हैं सामने की तरफ इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की, तो मैं एक बार रिमूव कर देता हूँ ताकि आपको प्रॉपर दिखाई दे। एक बार इग्निशन, जैसे ही आप इग्निशन यहाँ पे ऑन करते हैं तो ये इस तरह से यहाँ पे स्टार्टिंग होती है, ये चेक करता है और अभी एग्जैक्ट डोर इंडिकेशन ये दिखा रहा है। और स्टीयरिंग से आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं एवरेज, वो सब आपको ये सामने की तरफ यहाँ पे शो करता है। इधर की तरफ इंजन टेम्परेचर गेज, ये आर पी एम मीटर मिल जाएगा, इधर की तरफ स्पीडोमीटर और यहाँ पे ये मिल जाती है आपको फ्यूल गेज। ऑल्दो इसका जो डिज़ाइन है ये बिल्कुल सिंपल सोबर रखा गया है और ये देखने में भी काफ़ी अच्छा लग रहा है। अब बात करते हैं गाड़ी के सेंट्रल कंसोल की। तो जैसे ही आप सेंट्रल कंसोल देखते हैं यहाँ पे ये जो म्यूजिक सिस्टम आपको मिलेगा एट इंचज़ का, यहाँ पे आपको ये टच स्क्रीन म्यूजिक सिस्टम मिल जाएगा, जिसके अंदर आपको Apple CarPlay, Android Auto, F M, Bluetooth connectivity ये सब मिल जाएगा। एक जो नई चीज़ यहाँ पे ऐड हुई है कि पहले जो एप्पल कारप्ले और एंड्रॉयड ऑटो था वो आपको वायर्ड मिलता था, लेकिन अब उसको वायरलेस यहाँ पे कर दिया गया है। या आपको यहाँ पे कंट्रोल्स भी मिल जाएंगे, वॉल्यूम अप डाउन आप यहाँ से कर सकते हैं। इधर की तरफ भी आपको ये कंट्रोल्स दे दिए गए हैं। और जब थोड़ा नीचे की तरफ आप देखते हैं यहाँ पे आपको एसी के कंट्रोल्स मिल जाएंगे, मैनुअल एसी आपको मिलेगा और इनकी जो बटन्स की क्वालिटी है ये भी काफ़ी अच्छी आपको मिलने वाली है। जब थोड़ा नीचे की तरफ आप देखते हैं तो एक ट्वेल्व वोल्ट का आपको ये चार्जिंग सॉकेट मिल जाएगा और एक यू एस बी पोर्ट और एक यहाँ पे ये फास्ट चार्जर दे दिया गया है। स्पेस मिल जाता है, आप मोबाइल रखना चाहें यहाँ पे मोबाइल रख सकते हैं। जो ये गाड़ी है ये Manual transmission के साथ है, तो ये आपको जो नॉब मिल रही है ये भी यहाँ पे आपको नॉर्मल नॉब मिल जाएगी और इसकी जो क्वालिटी है, जो फिनिशिंग है इसकी, वो काफ़ी अच्छी रखी गई है। यहाँ पे आपको मिल जाएंगे दो कप होल्डर्स मिल जाएंगे यहाँ पे, और सेंटर में एक आर्मरेस्ट मिल जाएगा जो फिक्स्ड है, आप इसको स्लाइड नहीं कर सकते। और इसके अंदर आपको स्टोरेज मिल जाती है, स्टोरेज स्पेस आपको यहाँ पे काफ़ी अच्छा दिया गया है। ये नॉर्मल है, कूलिंग का ऑप्शन यहाँ पे नहीं दिया गया है। और जब इस डैशबोर्ड को आप देखते हैं तो डैशबोर्ड आपको ये अगेन ड्यूल टोन के साथ है, ये कंप्लीट लाइटर शेड में है और यहाँ पे ये जो यूज़ किया गया है ब्लैक फिनिश के साथ यूज़ किया गया है। सभी जगह हार्ड प्लास्टिक का यूज़ किया गया है। ग्लो बॉक्स का स्पेस भी आपको नॉर्मल मिलेगा और पहले यहाँ पे कूल्ड ग्लो बॉक्स मिलता था, लेकिन अब आपको ये नॉर्मल ग्लो बॉक्स यहाँ पे मिलने वाला है। एंड then जब इस I R V M को आप देखते हैं तो ये manual day night I R V M आपको मिलेगा, आप मैनुअली इसको एडजस्ट कर सकते हैं। और यहाँ पे आपको मिलता है सनग्लासेस होल्डर। और जब वैनिटी मिरर आप चेक करते हैं तो इस तरफ वैनिटी मिरर आपको मिल जाएगा, ड्राइवर साइड वैनिटी मिरर आपको नहीं मिलेगा। एक चीज़ जो मेरे को अच्छी लगी कि इसका ये जो सेंट्रल कंसोल को जो रखा गया है इसको थोड़ा इस तरफ किया गया है ड्राइवर की तरफ, ताकि जो ड्राइवर है वो इसको ईजिली यहाँ पे यूज़ कर सके। तो ये काफ़ी अच्छा मेरे को यहाँ पे लगा है। तो दोस्तों ये थे इंटीरियर्स। अब बात करते हैं गाड़ी के सेफ्टी फीचर, इंजन स्पेसिफिकेशन और सबसे मेन कार के प्राइस के बारे में। तो आइए चलते हैं। तो अब बात करते हैं इस गाड़ी के सेफ्टी फीचर्स की। ऑल्दो इस गाड़ी का अभी कोई क्रैश टेस्ट नहीं हुआ है, लेकिन इसकी जो सिबलिंग है किया सेल्टोस, उसका ग्लोबल एनकैप के अंदर क्रैश टेस्ट हुआ था, उसके अंदर उस गाड़ी को थ्री स्टार रेटिंग मिली है। तो ये भी सेम प्लेटफॉर्म पे बनी हुई है, तो अगर इसका क्रैश टेस्ट होता है तो एग्जैक्ट क्लियर हो जाएगा। अभी ये अज्यूम करते हैं कि इसकी भी सेम रेटिंग आएगी जो थ्री स्टार रेटिंग वहाँ पे मिलती है। इस वेरिएंट के अंदर आपको dual airbag, driver side, passenger side, A B S brakes with E B D, reverse parking sensors, front disc brakes, ये सेफ्टी फीचर्स इस गाड़ी के अंदर मिलते हैं। अगर आप चले जाते हैं टॉप वेरिएंट पे या उससे नीचे जैसे एस एक्स एग्जीक्यूटिव जो वेरिएंट आता है वहाँ पे आपको रियर डिस्क ब्रेक्स भी मिल जाएंगे। और टॉप वेरिएंट पे आपको क्या मिलेगा, सिक्स एयरबैग्स हो जाएंगे, साइड एयरबैग्स और कर्टेन एयरबैग्स मिल जाएंगे, साथ में ई एस पी फंक्शनैलिटी आ जाएगी और व्हीकल स्टेबिलिटी कंट्रोल भी आपको मिल जाएगा, रिवर्स पार्किंग कैमरा मिल जाएगा जो हेल्प करेगा रिवर्स करने में। तो ये था सेफ्टी के बारे में। अब बात करते हैं इंजन की। तो क्रेटा के अंदर आपको पेट्रोल और डीजल दोनों फ्यूल ऑप्शन मिलेंगे। पेट्रोल के अंदर आपको दो इंजन ऑप्शन मिल जाते हैं। एक आपको मिलेगा नेचुरली एस्पिरेटेड इंजन जो वन पॉइंट फाइव लीटर्स का इंजन है, जो पावर जनरेट करता है वन हंड्रेड फिफ्टीन पी एस की, टॉर्क प्रोड्यूस करता है वन फोर्टी फोर न्यूटन मीटर्स का। यहाँ पे आपको सिक्स स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन और आई वी टी मिल जाएगा। जो आई वी टी है वो आपको टॉप वेरिएंट में मिलेगा एस एक्स और एस एक्स ऑप्शनल के अंदर। और जो दूसरा आपको पेट्रोल इंजन मिलता है वो है टर्बो चार्ज इंजन।
जो वन पॉइंट फोर लीटर्स का इंजन है, जो पावर जनरेट करता है वन फोर्टी पी एस की और टॉर्क प्रोड्यूस करता है to forty two Newton metres का। ये आपको जो मिलता है सिर्फ टॉप वेरिएंट एस एक्स और एस एक्स ऑप्शनल के अंदर मिलेगा और ये सिर्फ सेवन स्पीड डी सी टी के साथ अवेलेबल रहता है। Then आ जाता है डीजल इंजन, जो आपको ये जो गाड़ी है डीजल में है तो डीजल इंजन आपको मिलता है one point five litre C R D I engine, जो सेम पावर जनरेट करता है one hundred fifteen P S की और जो टॉर्क प्रोड्यूस करता है टू फिफ्टी न्यूटन मीटर्स का। ये गाड़ी आपको सिक्स स्पीड Manual transmission और टॉप वेरिएंट में एस एक्स और एस एक्स ऑप्शनल में सिक्स स्पीड ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन मिल जाएगा। यहाँ पे फिर आप इंजन के वारंटी की अगर हम बात कर लें तो यहाँ पे आपको Hyundai की तरफ से फाइव इयर्स की वंडर वारंटी मिलती है। मतलब आप चूज़ कर सकते हैं, आपके पास तीन ऑप्शन रहेंगे। एक ऑप्शन रहेगा अगर आपकी रनिंग ज़्यादा है तो थ्री इयर्स और अनलिमिटेड किलोमीटर्स। सेकंड ऑप्शन आपको मिलेगा फोर इयर्स और सिक्सटी थाउजेंड किलोमीटर का, और जो थर्ड ऑप्शन है वो है फाइव इयर्स और फिफ्टी थाउजेंड किलोमीटर्स का। तो आप अपने यूजर्स के अकॉर्डिंग वारंटी को चूज़ कर सकते हैं। अब बात करते हैं सबसे मेन कार के प्राइसिंग की। सभी वेरिएंट के प्राइस जो है वो सामने स्क्रीन पर आपको दिखाई दे रहे हैं। मैं अभी सिर्फ ई एक्स वेरिएंट की बात कर लेता हूँ। अगर ई एक्स वेरिएंट आप कंसीडर करते हैं पेट्रोल के अंदर तो उसका जो प्राइस रहेगा इलेवन लाख ट्वेल्व थाउजेंड, और अगर आप कंसीडर करते हैं डीजल के अंदर ये जो वेरिएंट है तो उसका जो प्राइस रहेगा ट्वेल्व लाख थ्री थाउजेंड। ये जो प्राइजेज मैंने आपको बताए ये दिल्ली एक्स शोरूम प्राइजेज है। रेस्ट आप ऑन रोड कैलकुलेट कर सकते हैं अपने स्टेट और सिटी के अकॉर्डिंग। तो अभी ये जो गाड़ी आप देख रहे हैं, जब स्टार्टिंग में आपने देखी होगी और अब जो देख रहे हैं काफ़ी ज़्यादा इस गाड़ी के अंदर चेंजेस हो गए हैं, क्योंकि इस गाड़ी के अंदर हमने मॉडिफिकेशन काफ़ी ज़्यादा कराई है। और अभी हम जो वीडियो भी बना रहे हैं ये भी हम वहीं पर बना रहे हैं, सिकंद कार वर्ल्ड के शोरूम के अंदर ही हम ये वीडियो अभी बना रहे हैं। और इसके ऊपर ये जो मॉडिफिकेशन हुई है हमने एक डिटेल्ड वीडियो भी बनाई है, वो हमारे चैनल पे अवेलेबल है, तो वो आप वहाँ से देख सकते हैं। जो सिकंद कार वर्ल्ड का जो डिटेल्स है वो आपको सारी डिस्क्रिप्शन के अंदर अवेलेबल रहेगी। तो अगर आप भी मॉडिफाई कराना चाहते हैं अपनी कार तो नीचे आपको सारी डिटेल्स दे दी गई है, वहाँ से डिटेल लेकर आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों ये था हमारा एक detailed video Creta E X variant का। आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में लिख के जरूर बताइएगा। अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। तो आप मिलते हैं किसी दूसरी वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।